Assalamu alaikum dear students, dear students today we will discuss adverbs and you know adverbs are very important as far as English grammar is concerned कल जो हमने चीज़ डिसकस की थी वो adjective था और adjective के बाद आज हम adverb की बात करेंगे इसमें उसी तरह से 4-5 चीज़ें जिस तरह से adjective के वाले से हमने 4-5 जो important points है वो डिसकस किये थे इसी तरह जो adverbs है उसमें भी 4-5 point है पहला point है the adverbs and the adjectives in English यनि के adverb और adjective में फर्क क्या है बिसक चीज़ यह हम clear करेंगे number one number two इसकी जो form है वो किस तरह से बनती है जो adverb है इसकी form कैसे बनाई जाती है उसके बाद तीसरा point हम यह discuss करेंगे कि जो adverbs है इनका इस्तिमाल कैसे होता है और यह क्या करते है adverbs जो है यानि इनका इस्तिमाल जो है वो किस तरह से हम कर सकते हैं चौथे point पर हम यह discuss करेंगे कि adverbs की कितनी अकसाम है types of adverbs जो है वो कौन कौन सी है उसके बाद पांचवा हम प्वाइंट यह discuss करेंगे कि how to know whether to use an adjective or an adverb हमें कैसे पता चलेगा कि हमने यहां पर किसी फिक्रे में adjective का इस्तिमाल करना है या adverb का इस्तिमाल करना है और छटे point पर हम यह discuss करेंगे कि adjective or adverb after special verbs कुछ मखसूस किसम के verbs होते हैं उनके बाद adjective आएगा या adverb आएगा यह छे point जो हैं इनको हम discuss करेंगे तो चलते हैं पहले point की तरफ the adverbs and adjectives in English adjectives tell us something about a person or a thing adjective हमें किसी शख्स के बारे में या किसी चीज़ के बारे में बताते हैं adjectives can modify nouns or pronouns adjectives जो हैं वो nouns को या pronouns को modify करते हैं जैसा के कल हमने पड़ा adverbs जो है adverbs tell us in what way someone does something कि किस तरह से कोई आदमी कोई काम करता है किस अंदाज से कोई काम किया जाता है adverbs can modify verbs adjectives are other adverbs adverbs जो हैं वो verb को modify करते हैं adjectives को modify करते हैं और जो दूसरे adverbs होते हैं उनको modify करते हैं अब मिसाल के तोर पर mandate is a careful girl अब girl जो है वो noun है और careful जो है ये adjective है क्यों adjective है क्योंके noun से पहले आ रहा है और ये girl noun जो है जो girl है और ये noun है ये careful जो है ये इसको modify कर रहा है she is very careful अब यहां पर आप ये देखें के careful जो है वो adjective है और ये she जो के pronoun है उसको modify कर रहा है अब हम दूसरी तरफ देखते हैं कि जो ad word है वो क्या करता है mandate drives carefully अब वहां पर mandate की personality के बारे में बात हो रही थी तो हमने adjective के इस्तेमाल किया यहां पर mandate का जो action है वो किस तरह से drive करती है या करता है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं तो हम यह कहेंगे कि mandate drives carefully कि mandate कैसे drive करता है carefully अब यहां पर जो carefully है ये ad verb है she drives carefully तो यहां पर जो है यानि के वो carefully drives करती है तो यहां पर भी उसके action की बात हो रही है so mandate is a careful girl this sentence is about mandate the driver so use the adjective जूँके वो शक्स के बारे में हम बात कर रहे हैं एक इनसान के बारे में बात कर रहे हैं तो हम adjective के इस्तेमाल करेंगे और mandate drives carefully this sentence is about her way of driving ये फिक्रा उसकी driving के तरीके के बारे में है कि वो किस तरह से drive करती है so use the adverb तो यहां पर बात समझा जाती है कि जब हम शक्स के बारे में बात करें कि वो शक्स कैसा है वो शक्स कौन है क्या है तो फिर हम adjective के इस्तेमाल करते हैं और अगर हम उसके action की बात करें कि वो कोई काम किस अंदाज से सर अंजाम दे रहा है तो फिर हम adverb के इस्तेमाल करते हैं दूसरा point कि इसकी form कौन कौन सी और कैसे बनती है अजेक्टिव प्लस अल वाई आप अजेक्टिव डेंजरिस उसके साथ अल वाई लगा दें तो डेंजरिसली बन जाएगा केरफוחल केरफुली यारिदुल जो है वो आजेक्टिव है केरफुली एड वर्ब है ऐल वाई का अज़ाफ़ कर दें नाइस लिल वाई का अज़ाफ़ा किया servol हुरिबल हुरिबली ई को खतम करके अल वाई का अज़ाफ़ा किया Easy, Easily, यानि के Y को I में चेंज किया और फिर LY लगा दिया इसी तरह से Electronic, Electronically C पर खतम हो रहा है तो I, C के बाद हम जो है A, L, L, Y लगा देंगे इसी तरह से कुछ Irregular Farms होती है इसका बनेगा Well, Adwork, Fast Fast, Fast, दोनों Adjective हैं और Adwork यानि Fast को हम Adjective के तोर पर भी ले सकते हैं और Fast के तोर पर भी इस्तमाल कर सकते हैं इसी तरह से Hard, Hard If the Adjective ends in Y, Change Y to I अगर Adjective Y पर खतम हो रहा है तो फिर Y को आप I में चेंज करें और उसके बाद LY लगा दें मसला हैपी, अब हैपी, H-A-P-P-Y यहां पर Y पर यह खतम हो रहा है तो हम क्या करेंगे Y को I में चेंज करेंगे और उसके बाद LY लगाएंगे बट शाय, शायली यहां पर भी बात वही है लेकिन रूल यहां पर जो है इस्तमाल नहीं हुआ याhair को Y ही रहने दिया गिया और उसके बाद LY लगा दिया गिया अगर एज्जटिव L-E पर खतम होता है तो दें उता है वो L-Y पर खतम होता है अब यह L-E पर खतम हो रहा है तो यह एज्जटिव है और इसका टेरिबली बनेंगा ly के अज़ाफ़ करेंगे तो यह adverb बन जाएगा if the adjective ends in e then add ly safe safely अब चुमके e पर खतम हो रहा है तो इसके साथ हम ly के अज़ाफ़ कर दें तो यह adverb बन जाएगा not all words ending in ly are adverbs एक और बहुत बड़ी misconception और वो यह होती है कि अकसर लोग यह समझते हैं कि जहां पर भी जो लफज ly पर खतम होगा वो adverb ही कहलाएगा लेकिन ऐसा हर्गिस नहीं है अब कुछ adjectives हैं जो के लवर पर खतम होते हैं मसला friendly, silly, lonely, ugly अब यह लफज सारे यह ly पर खतम हो रहे हैं लेकिन यह adverb नहीं हैं यह adjective हैं इसी तरह से nouns जो के लवर पर खतम होते हैं जैसे lie, bully, italy और melancholy यह सारे लफज लवर पर खतम हो रहे हैं लेकिन यह nouns हैं यह adverb नहीं हैं इसी तरह से कुछ verbs होते हैं जो के ly पर खतम होते हैं जैसा के apply, rely, supply यह verbs हैं और यह ly पर खतम हो रहे हैं There is no adverb for an adjective ending in ly Use of adverbs तीसरी बात होती है कि adverbs का इस्तेमाल हम कैसे करते हैं और क्यों करते हैं और कहां करते हैं पहली बात कि हम इस्तेमाल करते हैं verbs को modify करने के लिए मसलन हमने यही पढ़ाना कि यह verbs को modify करते हैं adjectives को modify करते हैं या किसी और एड़ वर्ब को मौडिफाई करते हैं तो पहला देखें कि वर्ब्स को मौडिफाई कैसे करेंगे अब यहां पर क्या है कि जो प्लेड है यह वर्ब है और इसको मौडिफाई करेगा बैडली जो के एड़ वर्ब है तो मतलब यहां पर जो बैडली एड़ वर्ब है वो प्लेड जो के वर्ब है उसको मौडिफाई कर रहा है कि हैंड बाल टीम बहुत बुरे अंदाज से खेली लास्ट सैचडे को किस तरह खेली बैडली तो यहां पर बैडली एड़ वर्ब प्लेड जो है उसको मॉडिफाई कर रहा है दूसरा टू मॉडिफाई अजेक्टिवस अजेक्टिवस को मॉडिफाई कैसे करता है अगर इसके साथ एडवर्ब एक्स्ट्रीमली लगा दें तो जो बैड अजेक्टिवस है और एक्स्ट्रीमली लग जाइगा इड़ जो के एडवर्ब है तो यहां पर बैड जो के एड़वर्ब है उसको extremely जो कि एड़ वर्ब है वो modify कर रहा है इसी तरह से to modify adverbs the handball team played extremely badly last Wednesday अगर हम बात को बहुत बढ़ाँ चड़ा कर बयान करें तो उसमें हम क्या करते हैं कि adverbs को लगाते हैं और उसके साथ दूसरे adverbs लगा देते हैं जो कि उसको modify करता है तो यहां पर badly already adverb है उसको साथ extremely लगा कर हमने उसको मजीद modify कर दिया इसी तरह से to modify quantities there are quite a lot of people here अब यहां पर lot of जो है यह quantities है और इसको modify कर रहा है quite जो के adverb है इसी तरह से to modify sentences फिक्रात को modify करने के लिए मसलन unfortunately the flight to Dallas had been cancelled अब यहां पर the flight to Dallas had been cancelled इस पूरे फिक्रे को modify कर रहा है unfortunately जो के adverb है यहां पर यहां तक मैं उमीद करता हूं को आपको बात की समझ आ गई होगी हम next चोथे point की तरफ चलते हैं types of adverbs पहला adverbs of manner दूसरा adverbs of degree तीसरा adverbs of frequency चोथा adverbs of time और पांचवा adverbs of place पहला जो adverbs of manner है उसमें क्या है कौन-कौन चोते हैं quickly kindly यानि कि किस अंदाज में कोई काम हुआ मसलें she walks quickly she eats quickly she talks kindly अब यहां पर quickly और kindly जो हैं यह adverbs of manner हैं इस तरह से adverbs of degree होते हैं जिसमें हम किसी चीज़ की शिदत को बयान करते हैं इसमें very और rather का इस्तमाल होता है he is very nice person तो यहां पर very जो है वो degree के form में आएगा इसी तरह से adverbs of frequency होते हैं कि कोई चीज़ कितनी बार होई मसलां often he often comes here वो अक्सर यहां पर आता है इसी तरह से often और sometimes जो हैं यह दोनों adverbs of frequency है next adverbs of time है जिसमें हम वकत का जिकर करते हैं now today it is raining now it is raining now अब यहां पर now जो है यह time की तरफ इशारा है इसी तरह से today यह भी एड़ब्स of time है तो यह जो time की तरफ इशारा करते हैं वो adverbs of time कह लाते हैं और भी बहुत से मिसालें दी जा सकती हैं इसी तरह से adverbs of place हैं जहां पर जगह का जिकर होता है here, nowhere तो ये adverbs of place हैं ये kinds of adverbs पर एक अलहदा वीडियो बनेगी तब ये अच्छी तरह से इनको हम समझ पाएंगे next जो adverbs के बारे में बात है वो ये है कि how to know whether to use an adjective or an adverb अब आपको कैसे पता चलेगा कि adverb को इस्तमाल करना है ये adjective को इस्तमाल करना है तो पहले हम बात कर चुके हैं कि अगर हम शक्स की बात करें तो फिर हम adjective की इस्तमाल करेंगे और अगर हम उसके काम की बात करें तो हम उसके अब वहाँ पर हम जो है adverb लगाएंगे अब मिसाल के दोपर हम कहते हैं तो Ihmad कैसा है? हम यह नहीं कह रहे हैं उसकी driving कैसी है जब हम उसकी driving की बात करेंगे तो फिर वहाँ पर हम adverb लगाएंगे अब यहाँ पर adjective careful लगाएंगे क्योंके अभी हम एहमद के बारे में बात कर रहे हैं इफ वाइट तो यहां पर क्या होगा क्या होगा यह एड़र्ब जो है वह हम लगाएंगे I am a slow walker अब यहां पर बात रही है कि how am I कि मैं कैसा हूँ अब यहां पर slow क्या है slow यहां पर adjective है यह अगर आपको एक फिक्रा दिया जाए न और उसमें आपको यह बताना पड़े कि यह एड़र्ब है यह adjective है तो आप अपने आपसे सवाल करें विसाल के दोर पर वो कह रहा है I am a slow walker तो आप अपने आपसे सवाल करें How am I कि मैं कैसा हूँ तो जवाब आपको मिलेगा कि मैं slow walker हूँ यह नि slow walk करने वाला हूँ slow चलने वाला हूँ तो बात आपके personality की होगी तो यहाँ पर slow जो है यह adjective आएगा I walk slowly तो इसमें क्या होगा कि यह आप चलते कैसे हैं उपर वाले में था कि आप हैं कैसे नीचे वाले में है कि आप चलते कैसे हैं यह आपका जो काम है वो किस अंदाज में होता है तो इसमें आएगा slowly अब slowly जहां पर जो है वो एड़ वर्ब है यानि आपने ly को नहीं देखना बलके आपने सवाल यह करना है कि अगर शक्स के बारे में उसकी personality के बारे में बात हो तो फिर वहाँ पर adjective लगेगा और अगर उसके काम के बारे में बात हो तो वहाँ पर एड़ वर्ब लगेगा यह बात काफी बार हो चुकी है next adjective or adverb after special verbs कुछ जो adjective or adverbs होते हैं कुछ खास अलफाज के बाद आते हैं मसलिन बोथ adjective and adverbs may be used after look, smell and taste look, smell and taste के बाद आप adjective भी यूज़ कर सकते हैं और आप adverb भी यूज़ कर सकते हैं the change in meaning here are two examples the pizza tastes good मतलब pizza कैसा था how is the pizza pizza कैसा है tastes good jammy oliver can taste well how can jammy oliver taste तो यहां पर जो है वो well का इजाफा करेंगे well यहां पर जो है वो कि उसने कैसा उसका जैका लिया तो यहां पर जो है adverb का इजाफा होगा और pizza कैसा है यहां पर good का इजाफा होगा good जो है यह adjective है और well जो है यह adverb है इसी तरह से Peter's feet smell how are his feet यानि उसके feet कैसे हैं तो उसके feet जो है वो smell करते है यानि Peter's feet smell bad यहां पर bad क्या है यहां पर adjective है Peter can smell badly how can Peter smell यानि Peter कैसा smell करता है अब उसका action की बात हो रही है तो यहां पर badly आएगा जो के adverb है do not get confused with good and well आपने good और well के बारे में confused नहीं होना के यहां पर Linda looks good what type of person is Linda यानि she वो किस तरह की औरत है तो she Linda looks good next Linda looks well अगर हम यह कहते हैं तो इसमें क्या होगा how is Linda she may have been ill but now she is fit again अब हम यहां पर हमने well के इस्तमाल किया हो सकता है कि वो पहले भी मार रही हो और अब वो ठीक हो तो इसलिए हमने well के इस्तमाल किया how are you I am well thank you यह एक इजाफी बात हो गई next हम इसके conclusion की तरफ आते हैं कि use the adjective when you say something about the person itself बहुत काम की बात और बहुत interesting बात इस सवाले से कि आप adjective का इस्तमाल करें जब आप किसी शक्स की यानि कि वो शक्स इटसेल्फ कैसा है when you say something about the person itself जब आप किसी शक्स की जात के बारे में बात करें तो आप adjective के इस्तमाल करें use the adverb when you want to say about the action जब आप action की बात करें तो आप adverb का इस्तमाल करें person की बात करें तो फिर adjective के इस्तमाल करें और अगर action यानि कि काम की बात करें तो फिर adverb का इस्तमाल करें for listening me and please subscribe to my channel ये चैनल चोके है इसको subscribe करें ताके next जो वीडियो से हैं वो आपको मिल से कें thank you very much for listening me and have a good time